अच्छ आप लोग ऐसे हैं देखिए यह मैं जो है आपके 16 इंची के पॉट में मैं टिकोमा एलो लगा रहा हूँ देखिए पौधा मेरा कितना बुसी है और देखिए इसके हर ब्रांच में फ्लावर आ रहा है और बट्स भी आ रहा हैं देखिए फ्लावर कितना बढ़िया लगता है आप देख सकते हैं जो है बहुत ही बढ़िया फ्लावर लगता है यह देखिए जो है कितना बढ़िया फ्लावर है जो इस तरीके से देखिए सारे ब्रांच में बट्स भी आ रहे हैं और फ्लावर भी दो-तीन दिन तक एक बार खेलने के बाद रहता इसमें कि कितना पढ़िया जो है फ्लावर आ रहा है बहुत ही पढ़िया लगता है इसमें जो कलर में आते हैं टिकोमा जो है एक एलो और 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 एंज जो है इसके पीड़ अगर आप जमीन में लगा देंके तो बहुत बड़े लगभग आप समझ दीजे कि रस्पंदर फिट हाइ है लेकिन पॉर्ट में जो है ये छोटा ही रहता है और इसकी आप हाड़ पूर्मी करते रहिए सने समय पर तो पौधा बहुत बड़ा नहीं होता है लेकिन मेरा पौधा देखिए अभी भी हम समझते हैं लगभग साड़े चार पास फिट का हो गया है देखिए कितना रही रगता है जो है हमारे टारीस पर है और इसकी हार्ट बूनिंग कर दिया था फर्वरी में और उसके वाज से ले जो है दीरे दीरे कि मित्वर आता अब दूतेन दे इस से इसमा फ्लावरी थार वेले रिखिए बहुत सारे फ्लावर यो देखिए बहुत तरह देखिए जो है इस तरीके से बड़ा ही अच्छा लगता है जो है चारो तरफ से और यो देखिए बट्स भी भी आ रहे हैं है और बेदिन में ये सबी फ्लारिंग हो जाएगी बहुत ही बढ़िया लगता है तो आप लोग अपने टैरिस पे लगाएए और पचास साथ रुपए में ये बड़े आसानी से नरसरी में मिल जाता है तो आप ला सकते हैं या इसकी डाली भी आपको कहीं मिल जाए तो बड़े आराम से आप जो है इसे लेके लगा सकते हैं आजकल सीजन है लगाने का तो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा और चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहा हूं तो सब्क्राइब करना ना भूलिएगा थांक्यू गाइज